ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हेलो फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स मैं हूं आपका दोस्त शशिकांत शर्मा और आप देख रहे हैं Dainik Panchang यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि पंचक लगने पर हमें कौन सा काम नहीं करना चाहिए। अगर उस काम को हम करते हैं तो डेफिनेटली हमारे परिवार में, हमारे रिलेशन में, सगोत्रियों में कहीं पर भी हानि होती है। और इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि एक महीने में पंचक कब आता है, कितनी बार आता है, सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो से जुड़े रहें। हेलो दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम पंचक के दिनों में चारपाई भी नहीं बना सकते हैं, अर्थात जो कच्ची चारपाई होती है उसका निर्माण हम पंचक के दिनों में नहीं कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि हम पंचक के दिनों में गाय के उबले हुए यानी गाय के डंक के जिसे हम कहते हैं उनको जलाने के लिए इकट्ठा नहीं कर सकते। तीसरी चीज़ है कि हम चाहे तो घर में रखी हुई नई झाड़ू हो, चाहे दुकान से ख़रीद रहे हो, पंचक के दिनों में हम इसे नहीं खरीद सकते, बाहर नहीं निकाल सकते। चौथी चीज़ है कि हम जलाने का सामान, चाहे लकड़ी हो चाहे कुछ भी हो, नया सामान लकड़ी जलाने वाला हम नहीं ला सकते। पांचवी चीज़, कच्ची झोपड़ियों की छत भी नहीं डाल सकते और कच्ची झोपड़ियों से संबंधित जो भी कार्य है वो नहीं कर सकते। सबसे लास्ट है वो है कि पंचक के दिनों में अगर कोई एक्सपायर हो जाता है तो उसका दाह संस्कार पंचक में नहीं करना चाहिए। अगर किसी कारणवश पंचक में उसका दाह संस्कार करना पड़े तो गरुड़ पुराण के अनुसार या आपके गांव में कोई भी पुरोहित ब्राह्मण हो तो उससे पूछकर ही उसका दाह संस्कार करना चाहिए। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि पंचक के का समय और ये कब कब आता है। इसके दो प्रमाण हैं, एक तो निर्णय सागर पंचांग और दूसरी गरुड़ पुराण। निर्णय सागर पंचांग के अनुसार जब चंद्रमा कुंभ राशि में प्रवेश करता है और जब तक मीन राशि में भुगतान करता है, अर्थात साढ़े चार दिन तक पंचक रहता है। तथा गरुड़ पुराण के अनुसार घनिष्ठा के उत्तरार्ध यानी घनिष्ठा नक्षत्र जब आधा बीत जाता है उससे लेकर रेवती नक्षत्र तक पंचक रहता है। हाँ तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। और आपके किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरी Instagram की आईडी का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पर मुझे फॉलो करके मैसेज करें, मैं आपकी हर प्रॉब्लम का उपाय ज़रूर बताऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।